बोट निर्वाना इतो फिया हेडफोन के लिए सिंगल कमेंट करना चाहूं तो ये साउंड क्वालिटी के अलावा आपको बिलोव एडरेस हेडफोन देखने मलते हैं तो मेरे चार जार रुपए थे इन पर उचके हैं वेस्ट एंड रीजन सिंपल है क्यों वेस्ट हो है अगर 4,000 रुपीज मेंने को स्पेंड करने हैं मैं आइदर जेबिल की ओर जाऊंगा या फिर मैं सोनी के हेडफोन हुआ है सनाइसर काभी आपको option में जाता है जो कि audio quality में बोट से कहीं premium है इवन दो अगर बोट की range में आता हूँ 751 ANC आपको बेटर option में जाता है ये headphone ना तो अपको ANC देते हैं application support नाम नाम का वहाँ पर कोई भी feature function नहीं जस्ट एक head rotation को control करने के लाव उसके लाव कोई भी feature आपको नहीं देखने हम लेगा तो मेरे को ये headphone totally waste of होनी लगा एंड चले देखते हैं क्यों ये headphone waste of होनी है तो निर्वाना इतोफिया का box कुछ step से मलता है यहाँ पर key feature सामने लिखे है special audio है built in head track है 360 audio कंसिडर कर सकते है ये fast charging का feature दिया है पीछे के दरब आप देखे हैं तो कुछ और चीज़े हैं जैसे की product के specification फोल्डेबल एरकप से gaming के लिए लेटनसी है बैच्चे बैकप 5.2 हैं बोट सिगनिचर साउंड यहां पर और यह बोट की hearable app का support करेगा तो उपर बोट की seal लगी हुई है तो हम इसको निकाल लेते है तो सबसे पहले हम यहां पर different paper मिल जाते है यह पेंपलेट है यहां पर आपको user manual मिल जाती है यह है warranty card पैकिंग थोड़ी सी environmental friendly की हुई है यहां पर आपको मिलेगे एक type-c charging cable और यह है aux cable 3.5 mm वाली आपके headphone पूरा का पूरा plastic pack है तो भाई इस nature friendly packing का क्या फाइदा जब plastic आपको in the end दे नहीं है तो यहां पर ear cup में एक में यह silicone दिया हो I guess इसको हटाते है तो बात कहते है product की build quality की काफ़े जगर पर बोट ने plastic use किया तो सबसे पहले जो इसकी build feel होती है वो काफ़ी light weight है दोनों के दोनों ear cups से बोट की branding आपको देखने के लिए मिल जाएगी left and right का initiation आपको ear cups के अंदर नी आपको यहां पर साइड में मिलता है and जो head rest है वो आपका ठीक है oral smooth आपको मिल जाएगा उपर भी आपको अगे बोट की branding मिल जाती है head adjustable आप इसको maximum like एक दो इंच कर सकते दोनों साइड से एक एक इंच है and जैसे बताया था यहां पर ear cups foldable है so I don't think so ear cups fold होंगे तो वो आपको यहां पर देखने के लिए नहीं मिलता जो सारे button controls है वो आपको left side पर मिल जाएगे volume up, down, microphone का है charging port, 3.5 mm jack and यह other reports दिये गए है different different जो हम functionality check करेंगे तो build quality में जितना premium में दिख रहे थे उसके near भी नहीं है काफ़ी cheap kind of build quality feel होती है maybe reason नहीं हो सकता है मैं अपना headphone और उसके साथ थोड़ा इसको compare कर रहा था JBLK 2.1 and like price में तो उनका कोई मकाबला है नी but इसके अंजर भी आपको 751 ANC में काफ़ी बड़ी आप built मिल जादे but I am disappointed with Nirvana Ithovia built तो आपने headphone ओरो देख लिया अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे comfort level की तो जो यहाँ पे ear cups है वो आपको cool mala के अच्छी खासी quality के मिल जादे है comfortable है over ear headphone ना मतला आपका जो पूरा का पूरा कान है वो यहाँ पे cover हो जाएगा second चीज ANC देते भी तो एक basic level of ANC देते and the over ear headphone आपको physical isolation दे देते जिसमें ANC की उतनी requirement नहीं हो दिया but ANC in ambient mode अगर होता तो एक वही है better feature आप बोल सकते थे and user को और attract करता but unfortunately वो चीज़ यहाँ पे नहीं है connectivity को लेके अगर मैं बात करता हूँ तो 5.2 यहाँ पे दिया गए latest connectivity नहीं है आपको manual pairing करना पड़ेगा कोई भी Google की fast pairing यहाँ पे नहीं मलती dual pairing का भी support नहीं है and आप इसको applications के साथ connect कर सकते है again as I mentioned सिरफ एक function है आप special audio के साथ head rotation को यहाँ पे monitor कर सकते है that's it उसके लाव update देख सकते है और कोई option आपको application में नहीं मिलेगा about the audio part sound quality कैसे because वही तो main चीज़ है उसके base पे ही तो काफी लोग purchase करते है headphone तो यहाँ पे 40 mm के audio drives दे गए है जहाँ पे A से SBC कोटेक नहीं है both signature sound and second यहाँ पे आपको मिल जाता है special audio effect दो sound है दो आप equalizer बोल सकते है या फिर two type of audio हाँ आप आप बोल सकते है जहाँ पे oral bass काफी अच्छा है साथ-साथ आपको clarity भी decent मिल जाती है तो treble, bass, clarity, everything is good and solid headphone है in terms of audio वहाँ पे मैं बिल्कुल भी scat नहीं करूँगा buttons की बात कहता हूँ तो button यहाँ पे दिये गए है ठीक है but यार like charger वाली feeling बिल्कुल भी नहीं है आपने charger spend के ऐसा लग रहा है भाई यह पूरा का पूरा plastic वो भी cheap kind of plastic यूज़ के या फिर call accept decline करने सब कुछ यहाँ पे आप कर पाएंगे अब 65 webinars mentioned है full gaming and gaming के दुराण आपको delay आएगा हलका full का slight delay है game खेल सकते है casual gaming करने तो अच्छा है अराँ से आप कर पाएंगे but अगर आपको बिल्कूल ही intermediate level करने है then आपको Oaks के बिलका है आपको यूज़ करना पड़ेगा because यार Bluetooth के दुवारा तो आपको थोड़ा वो delay आएगा ही आएगा experience होगा but वो delay आपको वीडियो में नजर नहीं आएगा वीडियो एंड ओडियो में काफ़ी अच्छा synchronized jampeya मिल जाता है जिसके कार्ण आप इसको यूटलाइज कर सकते है for watching movie, videos and other kind of stuff microphone भी अच्छा खास है आपको यूज़ कर दिया गए dual microphone है जो की रेली आपको headphone मालता है single microphone based होते है most of the headphones आपको dual microphone with NX for crystal clear at least boot के claim कर रहा but जब मैं इसको test out किया ठीक ठाक यार उत्रा कोई मज़ा नहीं आया आपको एक TWS Neckband wide earphone under 1000 उपी better microphone दे रेता है that's what I want to say but जारुदर रुपे के राउंड हमें microphone और बेटर हो सेकता है वो मेरे recommendation है बोल स्क्राइटों को मैंने के out to condition में microphone टेस्ट करें and और head ये headphones का से दिख रहे है feel बेच्चे हो रहे है and even the comfort level भी का स्क्राइच है but outdoor में microphone quality ये आपको own roll मिल जाएगी आप को मैंन करके बता सकते हैं कैसे microphone quality यहां पर मिलेगी battery के मामला में कुछ जा दे हैं पर उन्होंनों खास किया निए 20 गंटा है अगर आपके पास एक प्रीमियम डिवाइस है then unfortunately वो चीज नहीं होगी आपको आइदर connector लेके घूमना पड़ेगा साथ साथ OXCable लेके घूमने पड़ेगी जो की Bluetooth headphone को काफी inconvenient बनाता है and I know काफी लोग वो नहीं चाहेंगे अगर आप travel कर रहें wireless headphone यूज़ कोना चाहेंगे compared to a wide headphone घर में तो हर चेज़ चल जाती है अब सबसे ज़्यादा किस चीज ने मेरे को disappointment किया वो था इसका build जो first impression मेरी उमीड थी बोठी होड़ से और वो यहाँ पे नहीं है एक cheap kind of headphone ये फील होते है बर website पे काफी अच्छा लगता premium है काफी bulk होगा amazing build quality होगी वो सब कुछ यहाँ पे missing था and again यार just audio को थोड़के मैं किसी चीज के लिए भी इस headphone को recommend नहीं करूँगा better option आपके पास available है sony CH520 है JBLK 760 NC कई बार 1500, 4000 के आते हैं 720 BT आपको मिल जाता है without ANC वो आपको 4000 पीज के ही मलता है 720 BT है अच्छा option है again 4000 पीज के मिल जाता है तो इस टाइप से आप 4-5 option आपके पास है अगर बोट के फैन है काफी बड़े फैन है JBL ने चीए अधर ब्रेंड ने चीए क्योंकि वो तो हो चुगे वेस अगर आपको वेस नहीं करने है भाई पर्चेज मत करना यह है मेरे कुमेंडिशन पर्चेज करना ही है लिंक आपको निचे मल जाएगा अगर किसी वो लग रहा पैसे नहीं मिले इसलिए बुराई कर रहे है नहीं मिले भाई नहीं दी दिला दू आप लोग मेरे दे नेक्स वोडिया मेंटर रहें स्टेट इन स्योसन बाबाई